Hi everyone, welcome back to my channel. So दोस्तों कैसे आप सब लोग, I hope अच्छे होंगे। दोस्तों मैं आज आप लोग को बताने जा रहा हूँ स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का joint account opening form को कैसे फिलअप किया जाता है। सो दोस्तों आपको करना है कि आपको शुरू से अंत तक देखना है एंड स्टेप बाय स्टेप आपको समझना है, तभी आप स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का joint account opening form को फिलअप कर पाएंगे, नहीं तो आप फिलअप नहीं कर पाएंगे। एंड दोस्तों अभी तक जो, जो मेरा चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया होगा सब्सक्राइब कर दें एंड बेल आइकन घंटी को प्रेस कर दें। दोस्तों आइए आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। सो दोस्तों सबसे पहले आपको जाना है बैंक ब्रांच में एंड बैंक ब्रांच में जाने के बाद दोस्तों वहाँ पे जाकर के बोलना है मुझे joint account opening करना है, तो आपको ये वाला फॉर्म दे देगा। एंड दोस्तों ये वाला जो कस्टमर इन्फॉर्मेशन शीट है ये आपको दो मिलेगा, दो पेज मिलेगा, एक ए मिलेगा एक और मिलेगा जैसे कि सेकेंड एप्लीकेंट के लिए। तो दोस्तों सबसे पहले यहाँ पे क्या क्या लिखना पड़ेगा, कैसे क्या फिलअप करना पड़ेगा, तो आज की इस वीडियो में मैं पूरा फिलअप करके मैं दिखाऊंगा। सो दोस्तों सबसे पहले आपको यहाँ पे डेट लिख देना पड़ेगा, जो डेट में आप accountopengकराना चाहते हैं। एंड उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको ब्रांच लिख देना पड़ेगा, जो ब्रांच में आप accountopeng करा रहे हैं। एंड उसके बाद दोस्तों यहाँ पे एप्लीकेशन में आपको एप्लीकेशन टाइप में आपको न्यू कर देना, क्योंकि आप न्यू accountopeng कर रहे हैं। इतना करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपको पर्सनल डिटेल मांगा जा रहा है, तो आपको फर्स्ट एप्लीकेंट का पर्सनल डिटेल यहाँ पे लिख देना पड़ेगा, जैसे कि अपना नाम लिख देना पड़ेगा एंड डेट ऑफ बर्थ लिख देना पड़ेगा, जेंडर क्या है, मेल फीमेल फर्स्ट एप्लीकेंट जो भी है वो टिक कर देना होगा। एंड फर्स्ट एप्लीकेंट मैरिज है या अनमैरिड है जो भी है आपको टिक कर देना पड़ेगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे नेम ऑफ, तो दोस्तों यहाँ पे फादर का नाम या तो मदर का नाम या अपना वाइफ का नाम यहाँ पे लिख सकते हैं। तो फर्स्ट एप्लीकेंट का जो भी आप नाम लिखना चाहते हैं, फादर या मदर जो जिसका भी नाम लिखना चाहते हैं आप यहाँ पे लिख सकते हैं। तो यहाँ पे मैं फादर का नाम लिखा हूँ, तो यहाँ पे फादर में टिक कर दिया हूँ। आप जिसका नाम लिखना चाहते हैं उसका यहाँ पे टिक करके उनका यहाँ पे नाम लिख देना होगा। दोस्तों इतना करने के बाद दोस्तों यहाँ पे अब आना है नेशनैलिटी, तो फर्स्ट एप्लीकेंट जो भी है इंडियन में आपको टिक कर देना है। एंड ऑक्यूपेशन क्या है, फर्स्ट एप्लीकेंट का ऑक्यूपेशन जो भी है वो आपको यहाँ पे टिक कर देना पड़ेगा, जैसे सर्विस कर रहा है, क्या सर्विस कर रहा है, गवर्नमेंट सर्विस कर रहा है या तो फिर स्टेट सर्विस कर रहा है या सेंट्रल पब्लिक जो भी कर रहा है आपको उसमें टिक कर देना होगा। इतना करने के बाद दोस्तों अब आना है, आ, अब आना है फर्स्ट एप्लीकेंट एनुअल इनकम कितना है, तो जितना भी फर्स्ट एप्लीकेंट का एनुअल इनकम होगा वो यहाँ पे आपको लिख देना पड़ेगा। एंड फर्स्ट एप्लीकेंट का रिलीजन क्या है, हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई जो भी है वो आपको टिक कर देना है। तो यहाँ पे मैं हिंदू में टिक कर दिया हूँ। कैटेगरी जनरल में चूज़ कर लेना है। पर्सनल विथ डिसेबिलिटी में आपको नॉक कर देना है। एंड उसके बाद दोस्तों यहाँ पे फर्स्ट एप्लीकेंट कितना पढ़े लिखे हैं, उसका क्वालिफिकेशन एजुकेशन क्वालिफिकेशन क्या है वो आपको यहाँ पे टिक कर देना पड़ेगा। जैसे कि ninth pass tenth pass graduated जो भी है उसको टिक कर देना। तो मैं यहाँ पे ग्रेजुएट में टिक कर दिया हूँ। इतना करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपको, आ, आपको आओ आउटसाइड इंडिया में आपको टिक कर देना है, एस में आपको टिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे फर्स्ट अप्लीकेंट का पैन कार्ड का नंबर मांगा जा रहा है, तो यहाँ पे पैन कार्ड का नंबर लिख देना पड़ेगा। एंड यहाँ पे फर्स्ट अप्लीकेंट का मोबाइल नंबर दे देना होगा। मोबाइल नंबर देने के बाद दोस्तों यहाँ पे यदि उसका ईमेल आईडी है फर्स्ट एप्लीकेंट का, तो यहाँ पे फर्स्ट एप्लीकेंट का ईमेल आईडी आपको यहाँ पे लिख देना होगा। इतना करने के बाद दोस्तों अब आना है सेकंड पेज में। तो दोस्तों सेकंड पेज में यहाँ पे आ, आप मतलब एड्रेस प्रूफ के लिए आप क्या डॉक्यूमेंट दे रहे हैं, फर्स्ट एप्लीकेंट एड्रेस प्रूफ के लिए क्या डॉक्यूमेंट दे रहा है, जो भी एड्रेस प्रूफ के लिए डॉक्यूमेंट दे रहा है उसमें आपको टिक कर देना पड़ेगा। मैं यहाँ मैं यहाँ पे आधार कार्ड दे रहा हूँ, तो यहाँ पे आधार कार्ड में टिक कर दिया हूँ एंड यहाँ पे आधार कार्ड का नंबर लिख देना होगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे एड्रेस डिटेल्स, तो यहाँ पे फर्स्ट एप्लीकेंट का एड्रेस मतलब करेंट में आपको जो टिक कर देना है। यदि आप रह रहे हैं इस एड्रेस पे तो आपको यहाँ पे करेंट में टिक कर देना है एंड यहाँ पे आपको रेसिडेंट में टिक कर देना है। एंड यहाँ पे फर्स्ट एप्लीकेंट का एड्रेस जो भी है आपको लिख देना होगा, सिटी, विलेज, आपका district, state, pin code and country में यहाँ पे आपको इंडिया कर देना होगा। इतना करने के बाद दोस्तों अब यहाँ पे आ रहा है कॉरेस्पॉन्डेंस एड्रेस। तो दोस्तों यहाँ पे कॉरेस्पॉन्डेंस एड्रेस में मतलब यदि आप एल एड्रेस और एल एड्रेस सेम ही यदि आप मतलब जहाँ पे रहते हैं वही आप यदि कॉरेस्पॉन्डेंस एड्रेस देना चाहते हैं तो आपको सेम एस में करके same as current permanent address में टिक करके आपको यहाँ पे लिख देना होगा address, village, city, district, pin code and India. इतना करने के बाद दोस्तों आपको नीचे की ओर आना है। नीचे की ओर आने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपको एस में टिक कर देना होगा एंड यहाँ पे आपको एक पासपोर्ट साइज का फोटो लगा देना होगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे फर्स्ट एप्लीकेंट का सिग्नेचर कर देना होगा। इतना करने के बाद दोस्तों अब आना है आपको सेकंड एप्लीकेंट का कस्टमर सीट को फिलअप करने के लिए। तो दोस्तों अब आप फिलअप करना है सेकंड एप्लीकेंट का कस्टमर सीट। तो दोस्तों सेकंड एप्लीकेंट का यहाँ पे भी आपको उसी तरह भरना है जिस तरह फर्स्ट एप्लीकेंट का यहाँ पे लिखे हैं उसी तरह सेकंड एप्लीकेंट का भी लिखना होगा। जैसे कि यहाँ पे डेट लिख देना पड़ेगा, यहाँ पे आपको ब्रांच लिख देना पड़ेगा एंड यहाँ पे आपको न्यू में टिक कर देना पड़ेगा। उसके बाद यहाँ पे पर्सनल डिटेल्स में मांगा जा रहा था तो यहाँ पे सेकंड एप्लीकेंट का नाम लिख देना पड़ेगा एंड उसका डेट ऑफ बर्थ लिख देना पड़ेगा, जनरल में टिक कर देना पड़ेगा, मेल फीमेल जो भी हो टिक कर देना पड़ेगा। एंड मैरिज स्टेटस में अनमैरिड, यदि फर्स्ट यदि सेकंड एप्लीकेंट यदि मैरिज है तो मैरिज में, या तो अनमैरिड है तो अनमैरिड में टिक कर देना होगा। उसके बाद फादर में टिक करके यहाँ पे फादर का नाम लिख देना होगा। उसके बाद नीचे की ओर आना है। नीचे की ओर आने के बाद दोस्तों यहाँ पे इंडियन में टिक कर देना पड़ेगा। एंड उसके बाद दोस्तों यहाँ पे यदि सेकंड एप्लीकेंट कोई सर्विस कर रहे हैं तो यहाँ पे सर्विस में टिक कर देना, जो भी पोस्ट में है वो चीज़ यहाँ पे आपको टिक कर देना होगा। इतना करने के बाद दोस्तों नीचे की ओर आना है। नीचे की ओर आने के बाद दोस्तों सेकंड अप्लीकेंट का एनुअल इनकम क्या है, नेटवर्थ क्या है, वो चीज़ आप यदि लिखना चाहते हैं तो यहाँ पे लिख सकते हैं। एंड उसका रिलीजन क्या है सेकंड एप्लीकेंट का, तो यहाँ पे मैं हिंदू में टिक कर दिया हूँ। एंड कैटेगरी जनरल में टिक कर दिया हूँ। एंड पर्सनल विथ डिसेबिलिटी में नो में टिक कर दिया हूँ। इतना करने के बाद दोस्तों एजुकेशन क्वालिफिकेशन क्या है सेकंड एप्लीकेंट का वो यहाँ पे टिक कर देना होगा। तो यहाँ पे मैं टेंथ क्लास पास है तो यहाँ पे मैं टेंथ क्लास पास में टिक कर दिया हूँ। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे नीचे की ओर आना है एंड यहाँ पे आपको आउटसाइड इंडिया में टिक कर देना है। टिक करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पे सेकंड एप्लीकेंट का पैन कार्ड का नंबर मांगा जा रहा है तो आपको यहाँ पे पैन कार्ड का नंबर लिख देना होगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे मोबाइल नंबर दे देना होगा सेकंड एप्लीकेंट का एंड सेकंड एप्लीकेंट का ईमेल आईडी यहाँ पे आपको लिख देना होगा। इतना करने के बाद दोस्तों अब आना है सेकंड पेज में। दोस्तों सेकंड पेज में यहाँ पे आपको एड्रेस प्रूफ मांगा जा रहा है तो आपको एड्रेस प्रूफ में आधार कार्ड में टिक कर दिया हूँ मैं। आप जो भी एड्रेस प्रूफ में देना चाहते हो वो टिक कर देना पड़ेगा एंड यहाँ पे उसका आधार कार्ड का नंबर यहाँ पे लिख देना होगा। उसके बाद दोस्तों सेकंड एप्लीकेंट करंट एड्रेस में मतलब रह रहे हैं तो करंट एड्रेस, परमानेंट एड्रेस में तो परमानेंट एड्रेस में टिक करके आपको रेसिडेंट में टिक कर देना होगा एंड यहाँ पे आपको अपना एड्रेस पूरा डिटेल्स लिख देना होगा, विलेज, स्टेट, सिटी जो भी है सेकेंड एप्लीकेंट का वो पूरा का पूरा फिलअप कर देना होगा। एंड ए एड्रेस और, और आपको ए एड्रेस दोनों यदि एक ही रखना होगा तो यहाँ पे same as current and current permanent address में टिक करके आपको रेसिडेंट में आपको टिक कर देना होगा एंड वही वाला एड्रेस यहाँ पे भी लिख देना होगा। इतना करने के बाद दोस्तों आपको आना है नीचे की ओर एंड नीचे की ओर आने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपको एस में टिक कर देना होगा एंड यहाँ पे आपको सेकंड एप्लीकेंट का एक पासपोर्ट साइज का फोटो लगा देना होगा एंड यहाँ पे सेकंड एप्लीकेंट का सिग्नेचर कर देना होगा। सिग्नेचर करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपको प्लेस लिख देना पड़ेगा एंड यहाँ पे आपको डेट लिख देना पड़ेगा। इतना करने के बाद दोस्तों अब आना है दूसरे वाले पेज में। तो दोस्तों अब ये वाला पेज में आपको क्या क्या भरना पड़ेगा तो मैं दिखा दे रहा हूँ। दोस्तों यहाँ पे आपको आ, आपको सेविंग बैंक अकाउंट में टिक कर देना पड़ेगा एंड उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको जॉइंट अकाउंट है तो इंटर your server में आपको टिक कर देना पड़ेगा एंड सेल्फ में यदि करते हैं तो आपका सिंगल हो जाएगा एंड यहाँ पे इंटर your server में करते हैं तो आपका जॉइंट अकाउंट हो जाएगा। एंड उसके बाद दोस्तों यहाँ पे सर्विस रिक्वायर्ड, तो दोस्तों यहाँ पे first applicant and second applicant दोनों को यदि आपको एटीएम कार्ड चाहिए तो दोनों में टिक कर देना पड़ेगा एंड यहाँ पे दोनों का नाम लिख देना पड़ेगा। एंड यहाँ पे कौन सा एटीएम कार्ड लेना चाहते हैं दोनों, तो दोनों में मैं यहाँ पे रुपये लिखा हूँ, आप जो भी लेना चाहते हैं उसमें आपको टिक कर देना होगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे चेक बुक यदि लेना चाहते हैं cheque book, S M S alert S, mobile banking S, mobile banking S, passbook printed S, उसके बाद स्टेटमेंट लेना चाहते हैं तो रिक्वायर्ड एंड आप इंटरनेट बैंकिंग यदि चालू कराना चाहते हैं दोनों first applicant and second applicant तो दोनों में एस एस में टिक कर देना होगा। इतना करने के बाद दोस्तों अब आना है नेक्स्ट पेज में।
तो दोस्तों नेक्स्ट पेज में यहाँ पे form D A one nomination form. तो दोस्तों यहाँ पे नॉमिनी मांगा जा रहा है, तो यहाँ पे अपना first applicant and second applicant दोनों का यहाँ पे नाम लिख देना होगा। तो यहाँ पे अपना नाम लिख लें एंड यहाँ पे आपको ब्रांच का नाम लिख देना पड़ेगा। एंड यहाँ पे <clears throat> बोला जा रहा है जैसे कि जिसको आप नॉमिनी रखना चाहते हैं उसका नाम यदि आप पासबुक में प्रिंटेड चाहते हैं तो आपको यहाँ पे टिक कर देना होगा। एंड यहाँ पे आपको टैप ऑफ डिपॉजिटर में आपको ज्वाइंट अकाउंट लिख देना पड़ेगा। एंड उसका दोस्तों यहाँ पे आप दोनों आदमी नॉमिनी जिसको रखेंगे उसका नाम यहाँ पे आपको लिख देना पड़ेगा। एंड नॉमिनी का यहाँ पे मोबाइल नंबर लिख देना पड़ेगा। नॉमिनी के साथ क्या रिलेशनशिप है वो लिख देना पड़ेगा। नॉमिनी का एज कितना है वो लिख देना पड़ेगा। एंड नॉमिनी का डेट ऑफ बर्थ यहाँ पे आपको लिख देना होगा। इतना करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपको फर्स्ट एप्लीकेंट का सिग्नेचर कर देना होगा। यहाँ पे आपको सेकंड एप्लीकेंट का सिग्नेचर कर देना होगा। इतना करने के बाद दोस्तों नीचे की ओर आना है। नीचे की ओर आने के बाद दोस्तों यहाँ पे आ, कुछ डिक्लेरेशन यहाँ पे दिया हुआ तो आप रीड कर सकते हैं या तो इसको छोड़ भी सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पे आपको प्लेस लिख देना पड़ेगा एंड यहाँ पे आपको डेट लिख देना पड़ेगा जो डेट में आप इस फॉर्म को सबमिट करेंगे। उसके बाद यहाँ पे फर्स्ट एप्लीकेंट का सिग्नेचर, यहाँ पे सेकंड एप्लीकेंट का सिग्नेचर। उसके बाद दोस्तों एला फॉर्म कुछ नहीं करना पड़ेगा, एला आपको खाली ही छोड़ देना पड़ेगा। एला कॉलम यहाँ पे लिखा हुआ है फॉर ऑफिस यूज, यहाँ पे तो ऑफिस का ही अधिकारी यूज करेगा, ये आपको कुछ करने का दरकार नहीं है। अब आना है नेक्स्ट पेज में। तो दोस्तों नेक्स्ट पेज में यहाँ पे कुछ टर्म एंड कंडीशन है, तो यहाँ पे टर्म्स एंड कंडीशन आपको अच्छे से पढ़ लेना होगा। पूरा अच्छे से पढ़ने के बाद दोस्तों नीचे की ओर आना है। नीचे की ओर आने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपको फर्स्ट एप्लीकेंट का सिग्नेचर कर देना होगा एंड यहाँ पे आपको सेकंड एप्लीकेंट का सिग्नेचर कर देना होगा। तो दोस्तों इतना करने के बाद दोस्तों आपका स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का joint account opening form पूरा, पूरा तरफ से फिलअप हो गया है। तो दोस्तों अब आपको करना क्या है, आप दोनों का आईडी प्रूफ ओरिजिनल लेकर के जाना है बैंक ब्रांच में एंड दोनों का पासपोर्ट साइज का फोटो लेकर के जाना है एंड जा कर के एंड ओरिजिनल एंड उसके साथ आपको जेरॉक्स कॉपी भी लेकर के जाना होगा। जेरॉक्स कॉपी आपको इसके साथ अटैच कर देना पड़ेगा एंड ओरिजिनल आपको दिखाना होगा एंड फोटो भी इसके साथ लगा देना होगा। लगाने के बाद दोस्तों आपको बैंक में जमा कर देना होगा। जमा करने के बाद दोस्तों आपका जॉइंट accountopening हो जाएगा। सो दोस्तों I hope आप लोग सीख गए होंगे कि स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का joint account opening form को कैसे फिलअप किया जाता है। सो दोस्तों वीडियो अच्छा लगा होगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कमेंट शेयर जरूर करना। साथ ही साथ अभी तक जो मेरा चैनल को सब्सक्राइब नहीं करेंगे सब्सक्राइब कर दें एंड बेल आइकन घंटी को प्रेस कर दें। दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ न्यू वीडियो के साथ, कुछ न्यू जानकारी के साथ। तब तक के लिए टाटा बाय बाय, जय हिंद, वंदे मातरम।